हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel smart engineer पर। मेरा नाम है राधे और मैं आज surveying सब्जेक्ट से related chain and tape survey के ऊपर एक नया टॉपिक लेकर के आया हूं। अगर आपने अभी तक हमारे पिछले वीडियोस ना देख रखे हो तो जाइए जा करके देखिए, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में रहे हुए Bell icon को जरूर प्रेस कर दीजिए, जिससे हमारे आने वाले सारे लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। जी हाँ फ्रेंड्स, जो हमारा प्रीवियस वीडियो गया था उसमें मैंने दो मेथड्स की बात की थी, बाय मेजरिंग टेप और बाय इंस्ट्रूमेंट। जी हाँ, और उसी तरह उसमें मैंने पहले बाय मेजरिंग टेप के माध्यम से मैंने setting out of right angle सिखा दिया था। और आज की वीडियो में हम बात करेंगे बाय इंस्ट्रूमेंट। जी हाँ, इंस्ट्रूमेंट के माध्यम से हम किस तरह से राइट एंगल सेट कर सकते हैं वो आज हम जानेंगे। और इसके अंदर हम प्रीवियस वीडियो में यह तो सीखे ही थे कि 90 डिग्री पर एंगल ले सकते हैं, लेकिन हम इंस्ट्रूमेंट के माध्यम से हम 90 डिग्री, 45 डिग्री और अनदर जो भी डिग्री है, जैसे जीरो से लेकर के 360 तक डिग्री जितनी भी आती हैं, उन सारे डिग्रियों पर हम आसानी आसानी रूप से ऑफसेट ले पाएंगे। आइए आज वीडियो आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिए। तो जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर हम जानेंगे बाय इंस्ट्रूमेंट। जी हाँ, यहाँ पर क्या कहता है, various instrument used for setting out right angles are. जी हाँ, इसमें कौन कौन से हैं तो देखते हैं। क्रॉस स्टाफ, दूसरा आएगा ऑप्टिकल स्क्वायर, तीसरा आएगा प्रिज्म स्क्वायर। जी हाँ, अब इसके बाद इसमें पहले की बात करते हैं। पहला आएगा हमारा क्रॉस स्टाफ। जी हाँ, इसके भी कुछ भाग हैं, आइए उसको समझेंगे। Different types of cross staffs are. जी हाँ, इसमें पहला आएगा सिंपल क्रॉस स्टाफ, दूसरा आएगा ओपन क्रॉस स्टाफ, तीसरा आएगा फ्रेंच क्रॉस स्टाफ और चौथा आएगा हमारा एडजस्टेबल क्रॉस स्टाफ। जी हाँ, अब इन सारे जो भी हमारे चार के चार स्टाफ हैं, इनको हम बारीकी से यानी डिटेल में इसके बारे में हम अध्ययन करेंगे। तो जी हाँ, चलिए हम आगे बढ़ते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर बहुत कोशिश की और मेरी तरफ से जिस तरह से हो सके मैंने ड्राइंग बनाया है। तो फ्रेंड्स, इस ड्राइंग के माध्यम से हम आज समझेंगे कि बाय इंस्ट्रूमेंट हम किस तरह से राइट एंगल सेट कर सकते हैं। तो जी हाँ फ्रेंड्स, पहला आता है हमारा सिंपल क्रॉस स्टाफ। जी हाँ, सिंपल क्रॉस स्टाफ आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का वुडन का बना हुआ होता है। जी हाँ, वुडन यानी लकड़ी का बना हुआ होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर चार क्रॉस लाइनें गई हैं। जी हाँ, यहाँ पर चार लाइनें गई हैं, एक दूसरे को इंटरसेक्ट यानी क्रॉस कर रही हैं, एक दूसरे को प्रतिच्छेदन कर रही हैं। यहाँ पर आप फ्रेंड्स देख सकते हो कि कोई भी अगर ऑब्जेक्ट लेना है, इसका यूज किस तरह से करते हैं, आइए मैं आपको समझाता हूँ। पहले कोई भी हो इंस्ट्रूमेंट, उसका यूज किस तरह से करते हैं ये समझना बहुत ज़रूरी होता है। अगर यही नहीं समझ में आए बेस हमको कि किस तरह से यूज करें तो उसका कोई मतलब नहीं है। तो जी हाँ फ्रेंड्स, मान लीजिए हम यहाँ पर ए पॉइंट पर सर्वे कर रहे हैं, ए पॉइंट से बी पॉइंट की तरफ सर्वे कर रहे हैं और बीच में हमारा यह सर्वे लाइन है।
जी हाँ, ये हमारा सर्वे लाइन है। और मान लीजिए हमें कोई भी एक ऑफसेट लेना है तो सपोज that कहीं पर भी मान लीजिए यहाँ पर एक ट्री है जिसको हमें हमें जिसका हमें ऑफसेट आसानी पूर्वक लेना है, तो उसको किस तरह से लेंगे। यह जो हमारा क्रॉस स्टाफ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं चार लाइनें हैं, मतलब दो लाइनें हैं जो एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं। तो सपोज that मान लीजिए हमारा एक लाइन इस तरफ जाएगा और एक लाइन इस तरफ आएगा। जी हाँ, यहाँ पर जो भी सर्वेयर होगा वह इस स्टाफ को यहाँ पर रख करके यहाँ से इधर की तरफ बाइसेक्ट करेगा तो उसे बी अच्छी तरह से दिखना चाहिए, और यहाँ पर खड़े होकर बाइसेक्ट करे तो उसे ए अच्छे तरह से दिखना चाहिए। जो अगर ये दोनों पॉइंट हमारी बराबर आ जाती है तो हम ये मानेंगे कि यह इंस्ट्रूमेंट सेट हो चुका है। अब इसके बाद हमें इस ट्री का ऑफसेट लेना हो तो हम क्या काम करेंगे कि हमारा जो भी सर्वेयर होगा वो यहाँ से देखेगा और यहाँ से उसे ट्री अच्छी तरह से दिखनी चाहिए। अगर जो ट्री दिख गया तो हम प्लम्बअप के माध्यम से हम इसका मेजरमेंट लेकर के आसानी से ऑफसेट ले सकते हैं। तो जी हाँ फ्रेंड्स, यही आप यहाँ पर देख सकते हैं, कुछ इस तरह से यह बना हुआ होता है, जैसे कि मैंने बताया एक दूसरे को क्रॉस कर रहा है और यह एक दूसरे को 90 डिग्री पर होता है। तो इससे हम क्या समझ सकते हैं कि हमारा कोई भी ऑफसेट लेंगे या फिर कोई भी मेजरमेंट लेंगे तो जाहिर सी बात है वह 90 डिग्री पर आराम से आ सकेगा। अब बात करते हैं दूसरा दूसरा हमारा ओपन क्रॉस स्टाफ। जी हाँ, ओपन यानी जाहिर सी बात यह खुला होगा। हाँ, यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर इसके चार विंडो बताए हुए हैं। यहाँ पर ये चारों विंडो यहाँ पर भी देख सकते हैं, यह 90 डिग्री पर ही होते हैं। अगर इसका भी हम यूज करते हैं तो जो भी हम ऑफसेट लेंगे वह भी हमारा 90 डिग्री पर ही आएगा। तो जी हाँ, इसके अंदर दो आई वेना लगाए होते हैं और दो साइटिंग वेना, मतलब आई वेना मतलब जहाँ से हम वस्तु को देख सकते हैं और जहाँ से साइटिंग वेना यानी जहाँ से हम वस्तु का ऑफसेट या फिर ऑब्जेक्ट ले सकते हैं। यहाँ से मान लीजिए अगर हमारा आई वेना है तो इसकी सामने वाली साइटिंग वेना लगी होती है, जिससे अगर हम यहाँ से सामने की वस्तु देखें या फिर सामने को भी जो भी हमारा रेंजिंग रोड हो उसका हम अगर लें रीडिंग तो आसानी पूर्वक ले सकते हैं। सेम मतलब यही प्रोसेस इसमें अपनाया गया है, खाली फ़र्क इतना है कि यह ओपन क्रॉस स्टाफ है। जी हाँ फ्रेंड्स, अब इसके बाद बात करते हैं दूसरा आता है हमारा फ्रेंच क्रॉस स्टाफ। जी हाँ, फ्रेंच क्रॉस स्टाफ क्या है, यह ऑक्टागोनल ब्रास ट्यूब का बना हुआ होता है। आइए हम इसे ड्राइंग के माध्यम से मैं समझाता हूँ कि इसका प्लान किस तरह का होता है। जी हाँ, इसका प्लान हम समझने की कोशिश करेंगे। मान लीजिए हमारा यहाँ पर फोर हो गया, अब इसके बीच में एक और जाए और इसके बीच में भी एक और जाए, मतलब पिस्तालीस पिस्तालीस डिग्री, मतलब फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव डिग्री पर यह आठ भागों में बटा होता है। देख सकते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात और यहाँ पर ये आठ। जी हाँ, इस तरह से यह आठ भागों में बटा हुआ होता है। अगर हमें मान लें कि इस तरह से हम अगर सेट कर दें, सामने से हमें ए और बी अच्छी तरह से पॉइंट दिखने लगे और हमें कोई भी ऑब्जेक्ट मान लीजिए यहाँ पर है, इस, इस पॉइंट से या ऑब्जेक्ट यहाँ पर 45 डिग्री से है, इसको मैं ले लूँ तो ऐसा मैं कह सकता हूँ कि यह जो मेरा यहाँ का ऑफसेट होगा यह 45 डिग्री पर होगा और यहाँ से जो मेजरमेंट लूँगा टेप से इस ऑब्जेक्ट के माध्यम से या फिर इस मतलब जो हमारा फ्रेंच क्रॉस स्टाफ है इंस्ट्रूमेंट के माध्यम से मैं 45 वाले जो भी डिग्री पर आते हुए ऑब्जेक्ट होंगे या फिर जो भी हमारे यहाँ पर इंस्ट्रूमेंट या फिर जो भी हमारे बने होंगे इमारत या फिर घर या फिर जो भी हमारा ऑब्जेक्ट होगा आसानी पूर्वक मैं ले सकूँगा। तो जी हाँ फ्रेंड्स, ये इस तरह से यूज किया जाता है। और इसकी संरचना की बात कर लें तो इसके अंदर, इसमें तो आपको मैंने बताया दो आई वेना और दो साइटिंग वेना होते हैं, तो उसी तरह इस ऑब्जेक्ट के अंदर हमारे चार आई वेना और चार, चार ऑब्जेक्ट वेना होते हैं। क्यों? क्योंकि हमें अगर 45 45 डिग्री पर लेना है और ऑक्टागोनल है तो जाहिर सी बात है चार चार भागों में दोनों को डिवाइड किया जाता है और इसकी मदद से हम रीडिंग ले सकते हैं। और इसकी रचना बात करें, यहाँ पर देख सकते हैं ये विंडो और यहाँ पर स्लिट्स यानी जो भी हमारे स्लिट प्रोवाइड किया जाती है वो लगी रहती है, जिसकी मदद से हम देख सकते हैं फिर जो भी हमारा ऑब्जेक्ट है उसे बाइसेक्ट कर सकते हैं। अब बात करते हैं हमारा एडजस्टेबल क्रॉस स्टाफ। जी हाँ, एडजस्टेबल क्रॉस स्टाफ यह दो सिलिंड्रिकल का बना होता है। जी हाँ, दो सिलिंड्रिकल, इसमें दो सिलिंड्रिकल भाग आए हुए होते हैं और इसके अंदर दो स्केल प्रोवाइड की जाती हैं। एक तो पहला हमारा मेन स्केल और दूसरा हमारा वर्नियर स्केल। जी हाँ, ये किस लिए? क्योंकि हमारा जो भी मेन स्केल रहता है या मेन स्केल के ऊपर जीरो डिग्री से लेकर के 360 डिग्री तक की सारी हमारी जो भी डिग्रियां हैं यह प्रोवाइड की जाती हैं। और इसके ऊपर जो हमारा वर्नियर स्केल है इस पे जीरो से लेकर के 20 मिनट तक के जो भी डिजिट है वह अंकित किए जाते हैं। इसकी मदद से हम जो भी हो, कोई भी, कोई भी ऑब्जेक्ट हो हमारा, किसी भी एंगल के ऊपर हो, अगर हम उसे सेट करें तो कोई भी ऑब्जेक्ट की एंगल को आसानी पूर्वक हम ले सकते हैं। किस तरह से, आइए मैं समझाता हूँ कि मान लीजिए हमारा कोई भी ऑब्जेक्ट कहीं पर भी है, यहाँ पर हो या कोई फिक्स ना हो, मतलब 45 और 90 डिग्री का तो हम ले ही रहे हैं। अब मान लीजिए कि हमारा ऑब्जेक्ट 60 डिग्री पर आ गया या फिर हमारा 70 डिग्री पर आ गया, 70 डिग्री पर आ गया, तो उसको लेने के लिए हम यहाँ पर उस ऑब्जेक्ट को फिक्स करेंगे, मतलब हमारा जो भी हमने लिया है या एडजस्टेबल क्रॉस स्टाफ उसको यहाँ पर लगाएंगे और इसकी मदद से हम कोई भी डिग्री पर रीडिंग आसानी पूर्वक ले सकते हैं। तो जी हाँ फ्रेंड्स, यह दो मेथड्स के थ्रू, मतलब हमारा पहले मैंने पहली वीडियो में जो बात किया था इसमें कि बाय मेजरिंग टेप के माध्यम से हम किस तरह से राइट एंगल लेते हैं वो मैंने समझा दिया था। और यह यहाँ पर भी अभी मैंने बाय इंस्ट्रूमेंट के माध्यम से यानी क्रॉस स्टाफ के माध्यम से किस तरह से हम 90 डिग्री और 45 और अनदर जो भी हमारे एंगल है जीरो से लेकर के 360 तक, वह किस तरह से हम उसके ऊपर कैसे ऑब्जेक्ट ले सकते हैं, वो भी मैंने क्लियर कर दिया। अब हमारा जो भी आने वाला नेक्स्ट वीडियो होगा वह हमारा ऑप्टिकल स्क्वायर और प्रिज्म स्क्वायर के ऊपर वीडियो होगा। आप उस वीडियो को जरूर अटेंड कीजिए। आज का वीडियो यहीं तक रखते हैं। इस वीडियो के लिए आपने इस वीडियो को देखा, इसके लिए thank you and thank you so much for watching my video.